हेलो जी सारे नू मेरी बलो प्यार परी सत शिर्यकाल गाईस आज दी रेसपी या हरे प्याज ते आलू दी साबजी ते हरे प्याज दी साबजी थे नू सारे नू पताया कि किनी टेस्टी बन दिया पर मैं थन दस हूँगी कि एह हरे प्याज दी साबजी बनों तो पहला एदे बिच्चो आपानू गड़े लकटनी प्याणी या ताकि जड़ी आपड़ी साबजी याओ कड़ंगी ना बने ते एजड़े हन एदे पूकाया ओ मैं साफ साफ काटलूंगी ते हन मैं इत्थो ची दोंगी ताकि आपा एदी गड़े लकाट देए पंजाबी चेता गड़े लकाइन देनू पहला मैं इत्थो काटके ते फेर एदा चीरा देखे ते एदे बिच्चो आपा जड़ी कड़ंगी गड़े लिया ओ काडल मांगे क्योंकि ये कड़नी बहत जिरूरी या ते निता अब दम स्टिक तरह हों दीया है ते इनमें तोड़के दोखन दिया इदा हों दीये ते ए रचे जड़े ज कोड़े भी बहत ज्रूरी या ते अपा एदे जड़ी पूख है ओभी नहीं इस्तमाल कारने हैं गी जड़ी सारी सारी काड़े पूरी जड़े बूदी हैज बाकि आपना जड़ा हरा प्याज या ओ बिल्कुल होना सई या थे बाकी जड़ीया इरे पुकका साफ साफ है ओ मैं काड लोगे ते देखो हना अपना जड़ा अलप नीचला हिस्सा आया ओ बिल्कुल सई या ते दूझे प्याजदी भी आप इद दे काड़ दमांगे क्योंकि हरे प्याज चे गड़े लहुं दिया कड़नी जरूरी या ते एनू भी आपका काड़ल मंगे हरे प्याज दी साबजी चे जे आपका दू आलू भी पाल मंगे तो बहुत जादा टेस्टी बाण दिया ते एरे विच मैं दू आलू पाए सी क्योंकि जेड़ मेरे हरे प्याज सी काफी बड़े सी गये हो ते फिर में चे दो आलू पालाए सी ते आ देखो जी एधी भी आपका गड़े लकाड़ दमागे एधा कड़ां दे नाल ते एधा हे टोट दी वीच एधा एक स्टिक हुन दिया इधा दी हुन दिये है ते हण में नू साफ कारके ते चंगी तरा दो तिन ना पालिया चे तो उनाया हरे प्याज नू क्योंकि इना पूकांदे बेच मित्ती काफी लगी हुन दिया इना नू तो ओके आपा पहला चंगी तरा काट लंबांगे ते फिर आपा आलू दी कटाई करांगे ते आद दिखो जी मैं इना चंगी तरा तो के काट ले आसी ते जीरे आलू दे पीस में कटे हुई है ओज द लंबे ते पतले कटे है ताकि जीरे अपने आलू शेती पाक जाने क्योंकि हरा प्याज ता मेंटा चे हो ज़न दाया पो ज़न दाया ते हड़ा इचे में सारसों दा तेल पाताया ते एर विच पामांगे जीरा सारसों दे तेल नू चंगी तरा पकोनाया ते फिर एर विच जीरा पाता हड में ते जीरे दे नाली में पाउंगी हर यां मेर्चया ते लसन इना नो थोड़ा जे पुन नांगे अपमा ते पुन पफ्राइब आलू नू पामांगे तरह कि अपने आलू आलू नू पामांगे। अलुएं थोड़े जहे हो गया सी पक गया सी एरे बिच मैं पाँगी टमाटर ते एक बड़ डाम साईदा टमाटर सीगा ते इंद बिच पाँदा टमाटर ते बस हना पा एनू टाक के पकाल मांगे क्योंकि यहे मेंट ची पक जानाया ते आलो जी अपना इछले टमाटर प्रची दे नाल मेश काल लूंगी चंगी तरा ताकि जड़े टोमाटर रहा ओ फैस जान सारे ते एद विचे एक चामचा में कस्तूरी मेथी पाद दिता आया ते हान आप एद विचे पाद मांगे हरा प्याज अपने जड़े आलू सीगे ओ चंगी तरा पाके चुक्के या जड़े माली मों तीक असर रहा गे या ओ हरे प्याज जादे नाल पाके जाओगे क्योंकि आप आप हरे प्याज तेस्ट थोड़ा खड़ा खड़ा ही रखनाया जाद आप नड़ानी हैगा जेपो न लमांगे तफे वो टेस्ट नहीं आऊगा हरे प्याज ते एद विचे में पाउंगी हाल्दी ते एक गल्धा ते आना रखनाया कि आपानू हाल्दी बस अद्दे तो वी अद्दा चामचा पोणीया जानी के एक चामचे दा च्वत्था ही साही हाल्दी पोणीया अपा एर विच जादी हाल्दी चंगी ने लाग दी ते हण मेरे विच पाऊंगी एक चमचा तनिया पोर्डर एदा काफी बदिया फ्लेवर होंदाया साबजी दे विच ते नमक में पैलोई पाद ता सीगा ते हण आपाईनू चंगी तरा मलाके मिक्स कारके टाके पकामांगे ते आदेखो जी आपनी जेडे काफी हाद तक अप ते साबजी अपनी बणके त्यार हो गई है देखो जी बोजा टेस्टी मैं एदे विच लाल मिर्च दा इस्तमाल बिलकुल पी ने कीता नैचुरल कलर रख्या साबजी दा ते थान मेरी यह रेस्पी कित्दा ही लगी जरूर दस्यों मिल देया फिर बाई-बाई